Hello friends, welcome to study news. आज हम Saturn Planet के बारे में जानेंगे, जिसे शनि ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। इस ग्रह को आकाश में आसानी से देखा जा सकता है। Saturn Planet के स्थान, गति, संरचना, जीवन के अस्तित्व से जुड़े बहुत से ऐसे रोचक तथ्य हैं जो वैज्ञानिकों द्वारा खोजे गए हैं, जो इस ग्रह को अन्य सभी ग्रहों से अलग बनाते हैं। सौर मंडल में पृथ्वी और मंगल के बाद शनि ऐसा ग्रह है जिसको आसानी से पहचाना जा सकता है। शनि के छल्ले या रिंग इसके प्रमुख आकर्षक है। शनि ग्रह के छल्ले की खोज गैलीलियो ने अपने टेलीस्कोप की मदद से की थी। तो इस वीडियो में आज हम Saturn Planet से जुड़ी कई बातें जानेंगे। So let us start. Shani grah सूर्य से छठा ग्रह है तथा बृहस्पति के बाद सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और यह सौरमंडल की पांचवी सबसे चमकीली वस्तु भी है। शनि ग्रह का औसत तापमान माइनस एक सौ अठहत्तर डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है और इसका घनत्व 0.687 ग्राम प्रति घन मीटर रहता है। औसत व्यास में पृथ्वी से नौ गुना बड़ा है और यह एक गैसीय Planet है। अपने बड़े आयतन के साथ यह पृथ्वी से पंचानवे गुने से भी थोड़ा बड़ा है। ये Saturn Planet का खगोलीय चिन्ह है जो कुछ कुछ एच की तरह लगता है। इसका पलायन वेग 36 किलोमीटर प्रति सेकंड है, इसलिए इस पर हल्की गैसें नहीं पाई जाती हैं। इस ग्रह के घूर्णन दिशा पश्चिम से पूरब की ओर है, अर्थात यह पृथ्वी के समान घूमता है। इसका घूर्णन अक्ष लगभग साढ़े छब्बीस डिग्री झुका हुआ है। शनि ग्रह 10 घंटे 40 मिनट में अपने अक्ष पर एक बार घूर्णन कर लेता है। शनि पर हवा की गति 1800 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच जाती है। शनि ग्रह सूर्य की एक परिक्रमा लगभग 30 वर्षों में पूरी करता है। अगर Saturn Planet के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में जाने तो यह बृहस्पति ग्रह जैसा ही है, जिसका कोर हाइड्रोजन व हीलियम गैस से बना हुआ है और ये कोर एक मोटे तरल धातु हाइड्रोजन परत से घिरा हुआ है, जो हीलियम संतृप्त आणविक हाइड्रोजन की एक तरल परत द्वारा बना हुआ है। इसकी बढ़ती ऊंचाई के साथ-साथ गैस में धीरे-धीरे बदलाव हुए हैं। इसका बाहरी परत 1000 किलोमीटर तक फैला हुआ है, जो एक गैसीय वातावरण से बना है।
इसका कोर काफ़ी गर्म होता है, जिसका तापमान 11700 डिग्री सेल्सियस तक चढ़ जाता है। शनि के वायुमंडल में ammonia, acetylene, ethane, propane, phosphine और मीथेन गैसें खोजी गई हैं। इसके ऊपरी बादल अमोनिया क्रिस्टल से बने हुए हैं, जबकि निचले स्तर के बादल या तो अमोनियम हाइड्रोसल्फाइड या जल से मिलकर बने हुए दिखाई देते हैं। इस ग्रह को ग्रही छल्लों के लिए काफ़ी बेहतर जाना जाता है, जो इसे सभी ग्रहों में अनूठा बनाता है। इसके चारों ओर बने छल्ले बहुत पतले होते हैं और इनकी संख्या हजारों में है, लेकिन मुख्य सात छल्ले हैं जिन्हें टेलीस्कोप की मदद से आसानी से देखा जा सकता है। इन छल्लों की मोटाई तकरीबन 20 मीटर तक की होती है और ये छल्ले थोलीन, कार्बन, धूल के कण और बर्फ से मिलकर बने हैं। इन सभी छल्लों से दूर एक फोबे छल्ला है जो लगभग 27 डिग्री का कोण बनाते हुए झुका हुआ है और इन सभी सात छल्लों को A B C D E F G नाम दिया गया है। शनि के ज्ञात उपग्रहों की संख्या बासठ है, जिसकी घोषणा 3 मार्च 2009 को इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने की थी। titan इसका सबसे बड़ा उपग्रह है। सौरमंडल का यही एकमात्र उपग्रह है जिसके पास अपना स्थायी वायुमंडल है। इसके वायुमंडल में नाइट्रोजन और मीथेन गैस पाई जाती हैं। इस उपग्रह पर वैज्ञानिकों ने जीवन होने की संभावना भी बताई है। शनि का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह रिया है। इसके और अन्य प्रमुख उपग्रह Iapetus, Dione, Tethys, Enceladus, Mimas, Atlas, Iapetus, Enceladus, Phoebe और हेलन हैं। भारतीय संस्कृति में शनि ग्रह को सूर्यपुत्र के नाम से जाना जाता है और रोमन पौराणिक कथाओं के अनुसार गॉड Jupiter के पिता क्रॉन्स के नाम से जाना जाता है। शनि ग्रह का चुंबकीय क्षेत्र बेहद शक्तिशाली है। शनि का चुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तुलना में 578 गुना अधिक शक्तिशाली है। शनि पर भेजे गए स्पेस मिशंस के बारे में बात करें तो अब तक कुल चार अंतरिक्ष यान द्वारा शनि का दौरा किया गया है। ये अंतरिक्ष यान Pioneer 11, Voyager 1, Voyager 2 और कैसिनी है। कैसिनी ने 1 जुलाई 2004 को शनि के ऑर्बिट में प्रवेश किया था।
कैसिनी ह्यूजन एक अमेरिकी अंतरिक्ष यान मिशन था जो 2004 से हमारे सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि और उसके प्राकृतिक उपग्रहों का अध्ययन कर रहा था। इसे 1998 में पृथ्वी से रॉकेट के ज़रिए छोड़ा गया और इस मिशन में शनि के इर्द गिर्द ऑर्बिट में घूमने वाला एक कृत्रिम उपग्रह और शनि के सबसे बड़े चंद्रमा titan पर उतरने वाला यान था। titan पर उतरने वाले यान का नाम होइंगेस था, जो 2005 में वह मुख्य कैसिनी यान से अलग होकर उस उपग्रह पर उतरा। कैसिनी सन 2015 तक शनि की परिक्रमा करके उसकी तस्वीरें लेता रहा और उस पर की जानकारी एकत्रित करके पृथ्वी की ओर प्रसारित करता रहा। 2015 में उसे शनि के वायुमंडल में गिराकर ध्वस्त कर दिया गया, जब उसका कार्य समाप्त हो गया। तो ये थी पूरी जानकारी शनि ग्रह के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, comment and subscribe.